Hello friends, welcome to S K creativity. आज हम एक जो वूल की मैंने ये बनाई है, जो जैसे कि मैरी गोल्ड के फ्लावर होते हैं ना उसकी लड़ी होती है ना, माला होती है उसकी, वो बनाएँगे हम वूल की हेल्प से। तो <clears throat> मैंने ये दो बनाई हैं। तो ये ना मैंने साइज़ में छोटी बनाई है क्योंकि मेरे पास जो वुड थी ना, वो लकड़, लकड़ी थी ना जो, वो काफ़ी छोटी थी। तो ये मेरे पास इतना ही पीस था लकड़ी का, हमें बड़ा पीस चाहिए होता है। तो मैंने आपको सैंपल बना के मैं आपको दिखाऊंगी, आप बड़ी लड़ी भी इससे बना सकते हो। तो हमने दो कील साइड पे लगाने हैं और ऐसे वूल को 40 से 50 बार हमने इसको घुमाना है। ऐसे हम घुमाते जाएंगे टाइट करके। तो हम थोड़ा इसको मोटा कर लेंगे अच्छे से, 40 से 50 बार तो इसे वूल को हम घुमा लेंगे। और जब ये पूरी हो जाएगी तो साइड पे इसको इसको कट करके और यहाँ पे एक नोट लगा देंगे अच्छे से। और ऐसे बीच में हमने दो दो इंच या जितना भी गैप करके गांठ इसको बांधनी है ऐसे वूल की हेल्प से। और ये जो हम नोट लगाएंगे ना, अच्छे से लगाएंगे, पूरा खींच के दबा के अच्छे से हम इसको बांध लेंगे पूरा। तो पूरा मैंने इसको बांध लिया है और ये जो एक्स्ट्रा वूल है इसको मैं कट कर दूंगी। तो अगर आप, आपने जैसे बड़ी लड़ी बनानी है ना, मैंने अभी मेरे पास लकड़ी छोटी थी, मेरे पास बड़ी नहीं थी, तो मैंने इसी पे आपको छोटी पे ही बना के दिखाया। आप जितनी भी बड़ी बनाना चाहते हो ना बना सकते हो, लकड़ी आपको उतनी बड़ी लेनी पड़ेगी। और साइड पे एक दो कील लगा लेने हैं, एक एक साइड पे और दूसरी साइड पे। और बनाने का तरीका तो सेम ही रहेगा। और अब मैं येलो कलर की वूल लूँगी तो उसे भी ऐसे ही साइड से एक नोट लगा लूँगी, बांध लूँगी इसे अच्छे से। तो बांधना हमने अच्छे से है ताकि हमारी ये खुले ना। तो ऐसे मैं इसको बांध लूँगी अच्छे से गांठ देकर। और जैसे मैंने आपको बताया ना कि 40-50 बार हमने इसको घुमाना है, तो ये जो येलो कलर का है इसको भी हमने ऐसे ही घुमाना है। 40 से 50 बार हमने तकरीबन इसको घुमा लेना है, पूरा बराबर से ही रखना है और अच्छे से कवर हो जाए हमारा जो ये ग्रीन वाला वूल है ना, ये इसको हमने इससे अच्छे से कवर कर देना है और अच्छे से इसको घुमाते जाना है। और जब ये पूरा हम पूरा हो जाएगा ना तो इसको भी वैसे ही गांठ लगाएंगे, मैं आपको बताती हूँ। और फ्रेंड्स आपने ना जो ये लकड़ी है बड़ी लेना, आप जब भी आप बनाओगे तो ये बहुत ही अच्छी बनती है ये माला। और दिवाली पे या कोई भी हमारे घर में जैसे कोई फंक्शन होता है ना, तो डेकोरेशन के लिए हमें ये काम आ जाती है और बहुत अच्छी लगती है। बिल्कुल जैसे मैरीगोल्ड की वो होती है ना माला, वैसी लगती है पूरी। तो इसका हमें ये फ़ायदा कि जब भी हम इसे उतार के वॉश भी कर सकते हैं और फिर से नई की नई बन जाती है। तो ऐसे मैंने जैसे पहले लगाए थे ना गांठ, ऐसे ही लगा लिए सारे गांठ। और ये देखो, ऐसे हमने कट करते जाना है। तो हमने क्या करना है, जो ऊपर पीले वाला और येलो वाला है ना, इसको पूरा हमने कट कर लेना है। ऐसे गुलाई में ऐसे हमने इसको कट करते जाना है सारे, और ऐसे ही हम पूरा इसको कट कर लेंगे। और देखो, बहुत ही सुंदर हमारे जैसे मैरीगोल्ड का फ्लावर होता है ना, लड़ी होती है, जैसे माला होती है, वैसे ही बिल्कुल सेम लगेगा ऐसे ही। अभी सारा मैं इसको ऐसे ही कट कर लूँगी। तो ये लड़ी तो जो मैंने बनाई है ना, बहुत ही छोटी बनी है, ये तो एक फुट की बनी है, क्योंकि मेरे पास वो लकड़ी थी नहीं ना, मैं आपको बताया कि मेरे पास छोटी थी लकड़ी, तो इसी पे मैंने आपको बना के दिखा दिया। अभी मैंने सैंपल आपको बना के दिखा दिया। अगर आप बनाना चाहते हो ना, आप ज़रूर ट्राई करना, ये बहुत अच्छी लगती है। और जब भी कोई फंक्शन वगैरह होता है ना, तो हमारे काम आ जाती है, डेकोरेशन के लिए अच्छी होती है। तो ये देखो, ये कितनी सुंदर बन गई ना। अब ये जो है ना, इसकी अच्छे से फिनिशिंग कर कर लूँगी मैं उतार के। अभी यहाँ से साइड से इसको जो धागे वगैरह हैं उनको फिनिश करके और मैं इसको यहाँ से उतार लूँगी। तो यहाँ से ना थोड़ा सा कील मैंने टेढ़ा कर लिया है, तभी ये उतरेगा। तो कील को थोड़ा सा मैंने टेढ़ा करके इसको उतार लिया। और यहाँ पे ना मैं एक धागा लगा के ऊन का ही वूल थोड़ी सी लगा के गांठ लगा दूँगी, ताकि ये थोड़ा खिलरे ना और ऐसे अच्छे से सिक्योर हो जाए। और हम इसको ऐसे हैंग कर सकते हैं वहाँ से, यहाँ से जो ग्रीन वाला पार्ट है ना, यहाँ से हम इसको हैंग कर सकते हैं। और ये ना मैंने दो बनाई हैं, एक वाइट वाली बनाई है। आप जिस भी कलर की बनाना चाहो डेकोरेशन के लिए कोई भी कलर की बना सकते हो। और तो फ्रेंड्स, आप बताना कि आपको कैसा लगा मेरा ये आइडिया और ये वीडियो कैसा लगा। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।